नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आज के नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? I hope ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं paytm postpaid के बारे में। अगर आप लोग paytm postpaid को इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत बुरी अपडेट है कि paytm postpaid ने दोस्तों अपनी एक सर्विस को फ़िलहाल के लिए बंद कर दिया है। अगर आप लोग paytm postpaid का इस्तेमाल करते हैं तो paytm postpaid में आप लोग और सारे काम तो कर पाएंगे, लेकिन एक सबसे मेन चीज़, सबसे ज़रूरी दोस्तों सर्विस थी, उसको फ़िलहाल के लिए बंद कर दिया है। तो कौन सी वो सर्विस है जिसको इन लोगों ने बंद कर दिया है, मैं आप लोगों को दोस्तों इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो अगर वीडियो पे नए हैं, चैनल पे नए हैं तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, ताकि मेरी वीडियोस की अपडेट जो है वो आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूं। और बताऊं दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करा है तो जल्दी से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आप लोगों को आईडी दिख रही होगी। बताऊं तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों आप लोगों को सारी नई वीडियोस के डायरेक्टली लिंक मिल जाते हैं और वहाँ पर आप लोग डायरेक्टली मेरे से बात कर सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होती है तो डायरेक्टली आप लोग मेरे से क्वेश्चन आंसर जो है कर सकते हैं। तो चलिए तो वापस टॉपिक पर आते हैं और अपनी वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा कि मेरे को यहाँ पर paytm postpaid के अंदर पूरे तीन हज़ार रुपये की क्रेडिट लिमिट जो है मिल रखी है, आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा। दोस्तों यहाँ पर जो इन लोगों ने सर्विस फिलहाल के लिए बंद करी है, अगर आप लोग अपने paytm postpaid से अपना मोबाइल रिचार्ज करने का ट्राई करते हैं तो paytm postpaid के थ्रू आप लोग अपना मोबाइल जो है उसको रिचार्ज नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा दोस्तों, मैंने यहाँ पर टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ का अपना मोबाइल रिचार्ज करने का ट्राई करा। तो यहाँ पर जब मैंने ट्राई करा तो यहाँ पर दिखा रहा है कि आपकी जो paytm में वॉलेट है उससे आप लोग अपना बिल की रिपेमेंट कर सकते हैं और अपना रिचार्ज जो है कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कहीं भी हमारे को paytm postpaid वाला ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ दिखाई दे रहा है pay from any other bank account, debit card, debit card and credit card, UPI, net banking. यानी कि फ़िलहाल के लिए अभी आप लोग अपने paytm postpaid की लिमिट से अपना मोबाइल जो है उसको रिचार्ज नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों मुझे एक अजीब सा लॉजिक ये दिखाई दिया कि जब भी हम लोग यहाँ पर अपना paytm postpaid की लिमिट चेक करते हैं तो ऊपर दिखाई दे रहा है कि रिचार्ज या mobile number and get get cashback, मतलब मोबाइल नंबर रिचार्ज कीजिए अपना paytm postpaid से और कैशबैक पाइए। लेकिन जब हम लोग रिचार्ज करने का ट्राई कर रहे हैं तो वहाँ पर paytm postpaid का ऑप्शन ही शो नहीं हो रहा है, जो कि पहले आप लोगों को शो होता था। टेंशन मत लीजिए, बाकी जितनी सर्विसेज हैं सब वैसे की वैसे ही हैं, उनको आप लोग इस्तेमाल कर पाएंगे। सिर्फ यहाँ पर रिचार्ज वाले ऑप्शन को भी इन लोगों ने हटा दिया है वहाँ से paytm postpaid का।
शायद अभी टेम्प्रेरी हटा रखा है या परमानेंट हटा रखा है, वो आने वाले कुछ टाइम पता लग जाएगा। तो उसके बारे में भी आप लोगों को एक वीडियो जो है बनाकर बता दिया जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।